हेलो, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ अरबी के पत्ते की सब्जी सरसों की ग्रेवी वाली। थोड़ा अलग तरीके से हम इसे बनाएंगे, बहुत टेस्टी ये बनके तैयार होगा। आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ एक बार आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, आपको ये Recipe सच में बहुत पसंद आएगा। तो चलिए हम बनाते हैं सरसों की ग्रेवी वाली arbi ke patte ki sabji। सबसे पहले हम यहाँ पे अरबी के पत्ते को अच्छे से साफ़ करके इसके पीछे एक मोटा सा डंडी रहता है, इसे हम हटा लिए हैं। इसे हटा लीजिएगा, नहीं तो ये अच्छा नहीं लगता है, मोटा-मोटा सा आता है तो, तो इसे कट करके आप हटा लीजिएगा। पूरे पत्ते को हम अच्छे से साफ़ करके वो मोटे वाले पार्ट को हटा दिए हैं और अब हम इसे महीन चॉप कर लेंगे। तो इसे फोल्ड करके हम चॉप कर लेंगे। आपको जैसे भी आसान लगता है वैसे बस इसे हमें चॉप करना है। तो यहाँ पे हम इसे चॉप कर लेते हैं। आप देख सकते हैं कैसे पूरे पत्ते को हमें चॉप करना है। तो ऐसे ही फोल्ड करके हम पूरे पत्ते को चॉप कर लेंगे। आपको जैसे भी आसान लगता है ना वैसे आप इसे बस चॉप कर लीजिए। तो यहाँ पे पूरे पत्ते को हम चॉप कर लिए हैं। इसे एक बाउल में उठा लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे बेसन। चार चम्मच हम बेसन डालेंगे। आप बेसन के जगह पे चना का दाल या मसूर के दाल को फुला के पीस के भी ले सकते हैं। एक चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। थोड़ा सा हम यहाँ पे नमक भी डालेंगे। नमक बाद में ग्रेवी में भी डालना है हमें, तो यहाँ पे भी हम ध्यान से नमक डालेंगे। एक छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डाले हैं और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक नींबू का जूस है ये, नींबू का जूस या फिर आमचूर पाउडर, कुछ खट्टा इसमें ज़रूर डालिएगा। और अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो आमचूर पाउडर और नींबू का जूस दोनों भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पे पानी डाल लेंगे ताकि ये अच्छे से मिल सके। तो ज़्यादा पानी नहीं, डेढ़ दो चम्मच के करीब पानी डाल के इसे अच्छे से मिक्स कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अच्छे से मिक्स हो गया है और अब हम इसे रोल बनाएंगे। तो पहले एक प्लेट में हम थोड़ा सा तेल लगा के ग्रीस कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम इसमें तेल लगा लिए हैं और अब हम दो, ये साग का दो पार्ट करेंगे और दो रोल बनाएंगे हम। तो आप देख सकते हैं कैसे दोनों हाथों की सहायता से प्लेन करते हुए हम रोल बना लेंगे और इसे इस प्लेट में रखेंगे। इसे स्टीम करना है हमें, तो अगर ज़्यादा है तो आप तीन रोल भी बना सकते हैं। हम यहाँ पे दो रोल बनाए हैं।
गैस पे कढ़ाई में हम पानी चढ़ाए हैं उबलने के लिए और यहाँ पे दोनों रोल हमारा बनके तैयार है और अब हम इसे स्टीम करेंगे। तो पानी में उबाल आ गया है। प्लेट को हम इस कढ़ाई के ऊपर डाल देंगे और ढक के इसे स्लो टू मीडियम गैस पे 10 मिनट तक कुक करेंगे। 10 मिनट बाद हम इसे चेक करेंगे। तो यहाँ पे 10 मिनट कंप्लीट हो गया है, इसे चेक कर लेते हैं। तो एक चाकू लेंगे और इसमें डाल के देखेंगे। अगर चाकू क्लीन आ रहा है तो इसका मतलब ये अच्छे से कुक हो गया है और आप देख सकते हैं चाकू बिल्कुल क्लीन आया है। तो अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा कर लेंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम सरसों वाली मसाला बना लेते हैं। तो इसके लिए हम यहाँ पे पीला वाला सरसों लिए हैं, आप चाहे तो काला सरसों भी ले सकते हैं। और थोड़े से लहसुन की कलियाँ को साफ़ करके रख लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम महीन पेस्ट बना लेंगे। एक बार में ज़्यादा पानी नहीं डालिएगा, थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के इसे पीस लीजिए। और यहाँ पे हम इसे पीस लिए हैं, एकदम महीन सा पेस्ट बनके तैयार है। और अब हम इसे कट कर लेंगे। ये रोल हमारा अच्छे से ठंडा हो गया है। तो दोनों रोल को हम पहले कट कर लेंगे। तो आप अपने मनपसंद शेप में इसे कट कर सकते हैं, मोटा पतला आपको जैसा रखना है उस हिसाब से इसे कट कर लीजिए। तो हम यहाँ पे पूरे रोल को पहले कट कर लेते हैं। ये जब अच्छे से ठंडा हो जाए तभी आप इसे कट कीजिएगा। तो यहाँ पे पूरे रोल को हम कट कर लिए हैं और अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो गैस पे पैन में हम सरसों तेल चढ़ाए हैं, डाले हैं। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, पर सरसों तेल में बहुत अच्छा साग का टेस्ट आता है। तो आप एक बार ट्राई कीजिएगा सरसों तेल में। तेल जब गर्म हो जाएगा तो सारे साग के पतोरे को हम इसमें डाल लेंगे और गैस का फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे और इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। पलट के इसका साइड चेंज करते हुए अच्छे से हमें इसे फ्राई करना है। तो बीच-बीच में हम इसे पलटते रहेंगे, इसके साइड को चेंज करते रहेंगे और यहाँ पे ये अच्छे से फ्राई हो गया है, क्रिस्पी पतौरे बनके तैयार है। आप इसे ऐसे भी किसी भी सॉस चटनी के साथ खाएंगे ना, ये बहुत टेस्टी लगता है। पर हम यहाँ पे सब्जी बना रहे हैं तो इसके लिए हम ग्रेवी बनाएंगे। इसके लिए सेम पैन में हम थोड़ा सा सरसों तेल और डालेंगे। तेल गरम हो जाएगा तो इसमें डालेंगे पंचफोरन। अगर आप पंचफोरन नहीं खाते हैं तो इसके जगह पे काला सरसों या जीरा भी डाल सकते हैं। और अब हम इसमें दो तीन चुटकी के करीब हींग डालेंगे, थोड़ी देर इसे भून लेंगे और अब हम इसमें डाल लेंगे सरसों और लहसुन का जो पेस्ट बनाए हैं।
तो गैस का फ्लेम यहाँ पे स्लो रखिएगा और ये पेस्ट पूरा इसमें डाल लेंगे। तो पूरे पेस्ट को हम यहाँ पे डाल लिए हैं और अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। यहाँ पे हम इसमें कुछ सूखे मसाले ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। ये तीखा वाला लाल मिर्ची पाउडर है, आप अपने पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा चम्मच हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रहे हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, इससे बहुत सुंदर कलर आएगा, तो कलर के लिए हम ये डाले हैं। अब इसे अच्छे से हम मिक्स करेंगे। तो पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, इसके बाद हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें हम टमाटर डालेंगे। तो दो बड़े साइज़ के टमाटर को हम चॉप करके डाल रहे हैं। आप चाहे तो इसे पीस के भी डाल सकते हैं। यहीं पे हम नमक ऐड कर लेंगे। तो टेस्ट के अनुसार आप यहाँ पे नमक डाल लीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए हम कवर कर देंगे ताकि टमाटर जल्दी से सॉफ्ट हो जाए। तो यहाँ पे अच्छे से हम मिक्स कर लिए हैं और अब हम कवर कर देंगे। थोड़ी देर यहाँ पे कवर करके हम पका लिए हैं। टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया है तो इसे अच्छे से मैश करते हुए हम मिक्स कर लेंगे और भूनेंगे। मसाले से तेल अलग दिखने लगे तब तक हम इसे भूनेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाले से तेल अलग दिखने लगा है। इससे ज़्यादा हम इसे नहीं भूनेंगे। सरसों के मसाले को अगर आप ज़्यादा देर भूनेंगे तो इसमें थोड़ा सा कड़वापन आ जाता है। तो बस यहीं पे हम इसमें पानी ऐड कर लेंगे। तो सबसे पहले एक गिलास पानी डाल के हम मिक्स करेंगे। इसके बाद एक गिलास पानी और डालेंगे। आप ग्रेवी अपने पसंद से गाढ़ा पतला बना सकते हैं, आपको जैसा ग्रेवी पसंद है उस हिसाब से यहाँ पे पानी ऐड कर लीजिए। तो हम यहाँ पे टोटल दो ग्लास, मीडियम साइज के ग्लास है ये, दो ग्लास पानी डाले हैं। इसे अच्छे से मिक्स किए हैं और अब हम इसे ढक के उबाल आने तक पकाएंगे। तो यहाँ पे ग्रेवी में अच्छे से उबाल आ गया है, आप देख सकते हैं। इसे हम मिला लेते हैं और अब हम इसमें सारे साग डाल लेंगे। पतौरे जो बना के रखे हैं वो पूरे इसमें ऐड कर लेंगे। तो पूरे डाल के इसे अच्छे से हम मिक्स करके ढक के थोड़ी देर पकाएंगे। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पे हम इसमें नींबू का जूस डालेंगे। एक बड़े साइज के नींबू का जूस हम इसमें डाल रहे हैं। आप इसके जगह पे आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, पर खट्टा इसमें कुछ ज़रूर डालिएगा, नहीं तो ये गले में थोड़ा सा काटता है। तो हम यहाँ पे नींबू का जूस डाल के इसे ढक दिए हैं और यहाँ पे थोड़ी देर हम इसे ढक के पका लिए हैं। ये साग पहले से पका हुआ है तो बस थोड़ी देर पका लीजिए ताकि ग्रेवी साग के अंदर तक आ जाए। गैस को हम यहाँ पे बंद कर देंगे। ये पूरी तरह से बन के तैयार है। साग बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है। कटे हुए धनिया का पत्ता यहाँ पे हम डाल लेंगे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ी देर के लिए हम इसे ढक के छोड़ देंगे।
और इसके बाद हम सर्व करेंगे। तो यहाँ पे थोड़ी देर के लिए हम इसे ढक के छोड़ दिए थे। साग पूरी तरह से बनके तैयार है सर्व करने के लिए। बहुत टेस्टी सरसों वाली अरबी के पत्ते की सब्जी बनके तैयार है। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये बहुत टेस्टी बनके तैयार होता है। आप इसे रोटी, चावल, पूरी, पराठे किसी के साथ भी खाएंगे, सबके साथ ये बहुत टेस्टी लगेगा। तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए और हमें बताइएगा कि कैसा लगा मेरा ये Recipe. अगर मेरा Recipe आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन भी प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बताइएगा, हम उसे सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी Recipe के साथ।